आज मैं आपको जिस case के बारे में बताने वाला हूँ, उसे सुनकर आपके होश उड़ जाएँगे कि कैसे 16-18 साल के दो लड़कों ने अपनी ही पूरी फैमिली को मौत की नींद सुला दिया और अपनी फैमिली को मारने के बाद इन दो लड़कों ने जो प्लान किया था, उसे सुनकर तो पुलिस भी हैरान रह गई। आखिर इन लड़कों ने अपनी फैमिली को क्यों मार डाला और इन्होंने ऐसा क्या प्लान किया था जिसे सुनकर सबके होश उड़ गए। बेशक ये सब हम सभी जानेंगे, लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूँ, मेरा नाम है उदित और आप देख रहे हैं Mysterious File का एक धमाकेदार एपिसोड। 22 जुलाई 2015 की रात तकरीबन साढ़े ग्यारह बजे अमेरिका के ओक्लाहोमा स्टेट के तुलसा शहर के ब्रोकन टाउन इलाके से पुलिस को 911 पर एक कॉल आती है। ये कॉल 12 साल के डैनियल bever नाम के एक लड़के ने किया था, जिसने पुलिस को रोते हुए कहा कि मेरे दोनों भाई पूरे परिवार को मार डालेंगे, आप जल्दी आ जाओ। और इससे पहले कि पुलिस कुछ पूछ पाती, कॉल कट हो गया। इसके बाद पुलिस ने इस नंबर को ट्रैक किया और पुलिस की एक टीम को इस एड्रेस पे भेजा कि आखिर पता चले कि क्या मामला है। और इसके बाद पुलिस bever फैमिली के घर पहुँची, जहाँ पहुंचकर पुलिस ने गेट को खटखटाया, लेकिन किसी ने गेट नहीं खोला। और तभी पुलिस को घर के अंदर से एक लड़की की चीख सुनाई दी, जो कह रही थी, मुझे बचाओ, मुझे बचाओ। जिस पर पुलिस अंदर जाने की कोशिश करने लगी, लेकिन तभी उनकी नज़र मेन गेट से आ रहे खून पर पड़ी और ये सब देखकर तुरंत पुलिस ने गेट को तोड़ दिया और अंदर घुसे, जहाँ पहुंचकर उन्होंने देखा कि सामने के बरामदे में काफी खून फैला हुआ है, जिसमें उनके पांव भी सन गए। और तभी सामने लिविंग रूम में फ्लोर पर एक लड़की तड़पती हुई दिखाई दी, जो खून में लथपथ थी। ये लड़की और कोई नहीं बल्कि इसी परिवार की सदस्य तेरह साल की क्रिस्टल bever थी, जिस पर कई बार चाकू से हमला किया गया था, जिसके गले पे चाकू के निशान थे, लेकिन वो अभी भी जिंदा थी, उसकी साँसें चल रही थीं। इसके बाद पुलिस ने उसे तुरंत संभाला और हॉस्पिटल के लिए भेज दिया। और इसके बाद पुलिस ने घर के बाकी लोगों को देखा, जो वहां का नज़ारा देखकर सबके सब हैरान रह गए, क्योंकि घर के बाकी लोगों को इतनी बुरी तरह से मारा गया था कि जो एक बार देख ले उसकी रूह कांप जाए। बल्कि वो लड़का डैनियल, जिसने कुछ टाइम पहले पुलिस को कॉल किया था, अब वो भी मर चुका था और इसे भी कई बार चाकू घोंपकर बुरी तरह से मारा गया था। पुलिस को वहां डैनियल और घर के बाकी लोगों की लाशें मिली। इन लाशों की संख्या पाँच थी, जिनमें 45 साल की अप्रैल, जो इन बच्चों की मां थी और इसे ही सबसे बुरी तरह से मारा गया था। अप्रैल की बॉडी पर 48 से भी ज़्यादा चाकू के घाव पाए गए। इसके बाद चौवन साल का डेविड, जो इन बच्चों का पिता था, जिसके चेहरे, गर्दन और बाएँ हाथ पर कम से कम 28 चाकुओं के निशान थे। और वहीं पुलिस को बाथरूम के अंदर छह साल का क्रिस्टोफर और पाँच साल की विक्टोरिया फर्श पर पड़े मिले, जिन पर 21 और 23 बार चाकू से हमला किया गया था। इन सबके बाद पुलिस को इस परिवार की सबसे छोटी बच्ची मिली, जो दो साल की थी और वो अभी भी ज़िंदा थी, जिस पर इन लोगों ने हमला नहीं किया था। और जैसे ही पुलिस ने घर के बाकी हिस्सों की तलाशी शुरू की, उन्हें इस घर के पीछे मौजूद एक जंगल से दो लोग भागते हुए दिखाई दिए, जिन्हें पुलिस ने स्नीफर डॉग की हेल्प से जल्दी पकड़ लिया। पकड़े गए ये दोनों लड़के माइकल bever और रॉबर्ट bever थे, जिनकी उम्र 16 से 18 साल की थी, जो इसी फैमिली के थे। पुलिस ने जब इनको पकड़ा तो इनके हाथ और कपड़े खून से सने हुए थे, जो अपने हाथों में चाकू पकड़े थे, जिन पर खून लगा था, जिन्होंने कुछ टाइम पहले अपनी ही फैमिली को मार डाला। और जब पुलिस ने क्रिस्टल का बयान लिया, जो इन सब में बच गई थी, तो उसने कहा, जी हाँ, यही दोनों थे जिन्होंने सबको मार डाला। और जब पुलिस ने इन दोनों से पूछताछ की तो इन्होंने अपना गुनाह कबूल नहीं किया। ये लोग इस बात को मानने को तैयार नहीं थे कि इन्होंने ही ये सब किया है। और इसके बाद जब पुलिस ने इनके पड़ोसियों से पूछताछ की तो उन्होंने कहा कि जनाब, भले ही ये फैमिली हमारी पड़ोसी थी, लेकिन हमें इनके बारे में कुछ ज़्यादा पता नहीं है, क्योंकि ये परिवार हमेशा घर के अंदर ही रहा करता था और इन बच्चों के माता-पिता इन्हें हमेशा घर के अंदर ही रखते थे। यहाँ तक कि पड़ोसियों और दूसरे बच्चों से बात करने पर भी रोक रखा था। और आप सबको ये जानकर हैरानी होगी कि कुछ पड़ोसियों को पहली बार पूरे परिवार का नाम पता चला, जब इस कांड के बाद इनका नाम जारी किया गया। दरअसल इस bever फैमिली में डेविड bever इस घर के मुखिया थे, जो एक कंपनी में टेक्नीशियन का काम करते थे। और इसके अलावा इसकी पत्नी अप्रैल, जो घर पे बैठकर ही अपना काम करती थी, और इन दोनों के सात बच्चे थे जो इनके साथ ही रहा करते थे। इस फैमिली का सबसे बड़ा बेटा रॉबर्ट, जो 18 साल का था, और उससे छोटा माइकल, जो 16 साल का था। इनसे छोटी बहन क्रिस्टल, जो 13 साल की थी, और डैनियल, जो 12 साल का था। क्रिस्टोफर, जिसकी उम्र 6 साल की थी, और विक्टोरिया, जिसकी उम्र 5 साल की थी, और इन सबके अलावा ऑटम, जो 2 साल का था। कहें तो ये परफेक्ट फैमिली थी। लेकिन फिर टाइम आया 2014 का, जब ये अच्छा खासा परिवार घर के अंदर सिमट कर रह गया। रॉबर्ट ने बताया कि इस टाइम तक उनका परिवार काफ़ी धार्मिक हो गया था, जो अब क्रिश्चियन कल्चर के हर एक रूल को फॉलो करने लगा था।
जिस कारण इस घर के मुखिया डेविड ने अपनी जॉब तक छोड़ दी, जो अब घर से ही अपना काम करने लगा था। यहाँ तक कि डेविड ने अपने छह बच्चों का स्कूल जाना भी बंद करा दिया और उनसे कहा कि तुम लोग अब घर पे बैठकर ही पढ़ाई करोगे और इस घर से बाहर नहीं जाओगे। इसके बाद इस घर के लोगों ने घर से बाहर निकलना ना के बराबर कर दिया। अप्रैल ही कभी-कभी अपने घर के बाहर छोटे बच्चे को घुमाते हुए दिखती थी, जो कुछ टाइम बाद बच्चे को घुमाकर घर के अंदर वापस चली जाती। और ये सब इन पड़ोसियों के लिए बड़ा ही अजीब था। इस घर की सबसे पुरानी पड़ोसी जो एक बयालीस साल की महिला थी, जब उससे पूछा गया कि आप इस परिवार के बारे में क्या जानते हैं, तो उसने कहा कि जनाब, मुझे तो आज तक इस परिवार के बारे में ये तक नहीं पता कि इस घर में कितने लोग रहते हैं, क्योंकि इन्हें कभी घर के बाहर ज़्यादा निकलते नहीं देखा। इन सब के बाद माइकल ने पुलिस को बताया कि उनका जो भी प्लान था वो घर पे एक पेन ड्राइव में है। इसके बाद पुलिस ने इनके घर जाकर सारे पेन ड्राइव, कंप्यूटर, लैपटॉप अपने कब्जे में ले लिए और अब पुलिस को सब कुछ पता चल चुका था। दरअसल जिस टाइम इन्होंने अपनी फैमिली को मारा था, ये लोग उनकी लाइव रिकॉर्डिंग कर रहे थे। इस रिकॉर्डिंग को आज तक पब्लिक नहीं किया गया क्योंकि वो काफ़ी डिस्टर्बिंग है। और जब पुलिस ने इनके घर की तलाशी ली तो वहां पुलिस को कई ऐसे बक्से मिले जिनके अंदर 3000 राउंड गोलियां भरी हुई थी, जिन्हें 23 जुलाई को डिलीवर किया गया था। और जब पुलिस ने पूछा कि ये गोलियां क्यों मंगाई थी तुम लोगों ने, जिस पर इन लोगों ने जो कहा उसे सुनकर पुलिस वाले भी हैरान रह गए। दरअसल इन्होंने कहा कि ये लोग अपने पूरे परिवार को मारने के बाद आसपास के लोगों को बंदूक से मारने वाले थे। इनका प्लान था कि ये तकरीबन 50 से 100 लोगों को अपना शिकार बनाएंगे और ये सब करके ये दोनों फेमस हो जाएंगे। और इसीलिए रॉबर्ट ने कई बंदूकें और गोला बारूद ऑनलाइन मंगवाए थे, जिन्हें वो एक लोकल बंदूक की दुकान से उठाता था, लेकिन गोलियां घर पे डिलीवर होने वाली थीं। इसलिए रॉबर्ट ने फैसला किया कि वो गोलियां आने से पहले अपने पूरे परिवार को मार डालेगा, जिसके बाद ये लोग आसपास के इलाके में तबाही मचाते और लोगों को मारते। दरअसल इनका प्लान था कि ये रात को सोते टाइम अपने पूरे परिवार को चुपचाप मार डालेंगे और घर की साफ सफाई करके उनकी बॉडी के टुकड़े ऊपर अटारी पे रख देंगे, जिससे बदबू हवा में उड़ जाएगी। और इसके बाद ये लोग अपने काम में लग जाते और उनकी लाशों के फोटो और वीडियो सोशल मीडिया पर पोस्ट करते, जिससे वो फेमस हो जाते। जिस पर माइकल ने कहा कि उन्होंने जैसा प्लान बनाया था वैसा कुछ नहीं हुआ। इन्होंने कहा कि 22 जुलाई की रात हम लोगों ने सोचा कि आज की रात अपने प्लान को अंजाम देने का टाइम आ गया है। और जब उनकी तेरह साल की बहन क्रिस्टल रसोई का काम करके रूम में जा रही थी, तभी उसने हमें बॉडी आर्म लगाते हुए देखा।
लेकिन उसके लिए ये अजीब नहीं था, क्योंकि इससे पहले भी उसने हमें इस बॉडी कवच के साथ देखा था। ये देखकर माइकल ने रॉबर्ट से कहा कि अब हमें ये करना चाहिए, जिस पर माइकल ने अपनी बहन क्रिस्टल को बुलाते हुए कहा कि हमें तुम्हें कंप्यूटर पे कुछ दिखाना है। और जैसे ही वो अंदर आकर डेस्क पर रॉबर्ट की ओर झुकी, जिस पर माइकल ने पीछे आकर उस पर हमला कर दिया, लेकिन वो इस हमले में मरी नहीं और चिल्लाने लगी, जिससे घर के बाकी के लोग जाग गए। और तभी मेरी माँ अंदर आई और ये सब देखकर वो चिल्लाने लगी कि पुलिस और पिताजी को बुलाओ, जिसके बाद हमने उन्हें पकड़ा और चाकू से एक के बाद एक उन पर हमला करते रहे जब तक कि वो मर नहीं गईं। उन्होंने काफ़ी कोशिश की खुद को छुड़ाने की, लेकिन वो नाकाम रहीं। और ये सब आवाज़ें सुनकर उनके पिता भागे, लेकिन तभी रॉबर्ट ने उनके कमरे में जाकर उनका गला काट दिया। रॉबर्ट ने डेविड का गला इतने भयानक तरीके से काटा था कि उनका सर लगभग अलग हो गया था। और फिर ये दोनों अपने छोटे भाई बहन को ढूँढने लगे, जो डरकर एक बाथरूम में छिप गए थे। इसी बीच डैनियल लिविंग रूम में गया और माइकल के फोन को उठाकर पुलिस को फोन किया और कहा, मेरे दोनों भाई सबको मार डालेंगे, आप जल्दी आ जाओ। और उसे भी बाद में चाकू घोंप कर मार दिया गया। इसके बाद ये लोग उस बाथरूम में गए जहां क्रिस्टोफर और विक्टोरिया छुपे हुए थे, जिस पर माइकल ने गेट को खटखटाते हुए कहा कि मेरी मदद करो, रॉबर्ट मुझे मार डालेगा। और ये सुनकर इन बच्चों ने गेट खोल दिया और गेट खुलते ही इन दोनों ने अपने छोटे भाई बहनों को बेरहमी से मार डाला। और इसके बाद पुलिस के सायरन की आवाज़ सुनकर ये दोनों घर के पीछे मौजूद जंगल की ओर भाग गए। और आखिर में खून में सनी क्रिस्टल ने बेहोशी की हालत में आवाज़ लगाई, क्योंकि तब तक पुलिस गेट पर आ चुकी थी। और इन सब के बाद इन्हें कोर्ट में पेश किया गया, जिन पर पांच murder और एक अटेम्प्ट टू murder का चार्ज लगा, जिस पर इनके वकील ने कहा कि इन दोनों बच्चों के साथ घर पे अच्छा बिहेव नहीं किया जाता था, जिस कारण इनकी मेंटल कंडीशन खराब हो गई और इन सबसे परेशान होकर इन्होंने ये सब कर डाला। इसके बाद रॉबर्ट को सभी मामलों में दोषी ठहराया गया और उसे बिना पैरोल के आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई। और वहीं 25 जुलाई 2015 के दिन कोर्ट ने कहा कि भले ही माइकल नाबालिग है, जो उस टाइम 16 साल का था, लेकिन उसके crime को देखते हुए उस पर एक अडल्ट की तरह case चलेगा। इसके बाद 9 अगस्त 2018 को उसे सभी मामलों में दोषी ठहराया गया और पांच बार आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई। और करंट में ये दोनों सुधार केंद्र लेक्सिंगटन ओक्लाहोमा में हैं। और ऐसा सुना जाता है कि इस कांड में जो दो बच्चे बचे थे, क्रिस्टल और ऑटम, उन्हें किसी फैमिली ने गोद ले लिया। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट एपिसोड में। Good bye.